कि इस ठीक होल्डर वाला है एक इस ठीक होल्डर निकाल दिया और यह सार आइस में कुल्फीज निकल जाएगा तो अ हर प्रकार के साचे हम बनाते आप देख सकते आप आमको बताने का वह सब से अब किसी भी कंपनी की फ्राइंचेस लेनी की जरूरत नहीं कंपनी का फ्राइंचेस यह आगर आपने लिया तो आपको एक लाग दो लाग तीन लाग वह आपके पास से चार्जिस लेंगे और आप उनके कुलफी सेल्फ करते बेटेंगे मार्केड तो उनका कर रहें आप और आप कुलफी बेच रहें इसलिए आप खुद का प्रोड़क्शन चालू कीजे और मार्केड में कुलफी बेच दीजे नमस्कार दोस्तो सभी का सवगत है हमारा यूट्यूब चैनल पे मेरा नाम है संदीप और मैं बोड़ रहा हूँ कोलापूर से जो कि महाराष्ट्रा में आज हम आपके दर्शों के लिए पेश कर रहे है कैंडी मशीन जो कि हमारा सबसे लेटेस मोडल 2030-2024 का सबसे लेटेस मोडल कैंडी मशीन हमने इंवेंड किया हुआ है म pakai सब चोकोवर कुलफी िंडे हैं चाच वानाधी पाषसा में में आप तो दक्रांदी में इस संग कोदें मैंने पड़ी इसका विडियो पच्छा बहुत सव्क भायाता हैم के उडिव में पundu इसलिए मैं आज में सारे अपने हिंदुस्तानी भाहियों के लिए हिंदी में वीडियो पेश कर रहा हूँ यह जो मशीन है इसमें हम दो साचा से लेके चोवेस साचा तक मशीन बना दे कुलफी का मार्केट आज कुलफी का मार्केट बहुत ही बढ़ा है और बहुत ही सेल है बहुत मुनफ़ा इस Kell सेल tweeting का मार्केट 12 महिना सीजन कुलफी चलता है मुझे तो लगता है 2 महिना इसी बरसात के वक्त कुलफी नहीं चलता है ने तो 10 महिना तो 100% कुलफी का मार्केट हर जगह चलता है production cost जो कुलफी का जो है आज आज अगर आपने दूद का माल अगर निकला मावा कुलफी काजू कुलफी कुन सा भी कुलफी ब्रैंड अपने अगर निकला तो आपको costing पड़ता है लगबग 3 से 4 रुपे को आपको एक कुलफी पड़ता है आज मार्केट में कम से कम आप 10 रुपे से लेके 30 रुपे तक कुलफी बेश सकते इसमें हर प्रकार के कुलफी आप बना सकते इसमें हर प्रकार के कुलफी बना सकते जैसे के मावा कुलफी, केशर पिस्टा कुलफी, मैंगो कुलफी बाद में मैंगो कैंडी, औरेस कैंडी यानि ये मशिन में आप दूद का भी माल निकल सकते और पानी का भी माल निकाल सकते आपको किसी भी कमपनी की फ्राइंचेस ही लेनी की ज़रूरत नहीं कमपनी का फ्राइंचेस ही आगर आपने लिया तो आपको एक लाग, दो लाग, तीन लाग वो आपके पास से चार्जिस लेंगे और आप उनके कुलफी सेल्फ करते बेटेंगे मार्केड तो उनका कर रहें आप और आप कुलफी बेच रहें इसलिए आप खुद का प्रोडक्शन चालू कीजे और मार्केड में कुलफी बेच दीजे यह मशीन साभी यह चार साचे वाला मशीन है यह हमरा आठ साचा वाला मशीन है और यह बारा साचा वाला मशीन है जो अभी आमने फिटिंग नहीं किया हुआ है इसका भी सब जानकरी दूँगा मैं आपको आप पूरा में बताना चाहूंगा कि जो हमारे देश वासे हो यह यह उद्ध्योजग महिला हो यह जेंड्स हो आप जॉब करने से भी यह बहुत ही बहतर बिजनेश है कि आप कुलफी का खुद का प्रोड़क्शन चालू कीजिए आपको शिर्फ अच्छी तरह से इसको कुलफी बनाके पैकेजिंग पूरा करके यह मार्केट में सेल कर सकते कुलफी का पूरा फोर्मिला हमारे पास से दिया जाएगा हमरा अगर आपको टेकनिकल आदमी चाहिए कुलफी बनाने वाले तो वो भी आपके जग़ा पे आके पूरा आपको डेमो देगा यह देखें, यह पूरा मशीन के साथ यह पूरा कुलफी का रेशीपी हम प्रोवाइड करते इसमें हमने पूरा जानकारी दिया हुआ है कि 10 लिटर कुलफी में 10 लिटर दूद में क्या क्या आपको मिश्रन डालना पड़ेगा यह सब दिया हुआ है इसके बाद यह प्रोसेसिंग, मैनिफेक्टरिंग भी आपने पूरा बताया हुआ है किसी भी आदमी को समझ में आ जाएगा कि कुलफी का रेशीपी कैसा है और कैसा क्या क्या बनता है यह पूरा मशीन के साथ हमें भी डिस्पैज करते अगर आपको कुलफी का फॉर्मिला मालूम है तो वो आपके इसाब से भी बना सकते लेकिन यह पूरा कुलफी का रेशीपी और फॉर्मिला मशीन के साथ बेज देते स्टार्ट अप बिजनेस के लिए अगर आप स्टार्ट अप बिजनेस में है तो आप यह चार साचा वाला ले सकते यह तो मेरा सबसे फेवरेट मशीन है स्टार्ट अप बिजनेस के लिए चार मोल वाला है जो मशीन है लगबग इसमें दिन में आप साड़े तीर हजार कैंडी निकाल सकते इसके साथ मशीन के साथ अब इस टार्ट अप बिजनेस वालों को जो मशीन लगेगा आपको पहला मशीन लगा है एक तो दूद गरम करने की मशीन जो कि यह हमारा खोया मशीन है यह मशीन नहीं लेना चाते है आप खीक है नो प्रॉब्लेम आप कड़े में भी दूद गरम कर सकते हैं लेकिन उसको कैसा रहता है आदमी को हाथ से चमच से हिलाना पड़ता है इसको हिलाने की जरूरत नहीं इसको पूरा टेफलों सीट सो गरम ने बिटा हुआ है यह बरतन रहता है और इसमें आपका जो रेशिप यह दूद का वो सब निकल जाएगा इसके बाद यह मशीन लेने के बाद आपको एक कुलफी मशीन लेना पड़ेगा कैंडी मशीन और कैंडी इसमें निकालने के बाद आपको एक डीफ्रीजर लेना पड़ेगा जिसमें आप स्टो कीजिए भार के लोग आपके गाव में आपके शहर में आके कुलफी बेच रहे तो आप खुद का प्रोड़क्शन चालू कीजिए और बिजनेस का स्टाट अप करके आपका जिंदेगी में बहुत बदल आएगा आप देखे और इसको बहुत कम स्पेस लगता है यह घर पे ल मोडल है क्योंकि उनका ब्रैंड बेट गया है और वह ज्यादा प्रोड़क्शन निकालते इसलिए फ्रीपेज मोडल में इसको इंड़स्ट्री लाइट लागेगा आपको लेकिन यह जो स्टाट अप बिजनेस वालों को यह सबसे बेस्ट मोडल है यह मशीन साब देख सकत है हमारे सब आज पानी का माल अगर अपने निकाला यानि औरेंज कैंडी मैंगो कैंडी यह कैंडी आपको लगबग 2 रुपे को एक कैंडी कोश्ट पढ़ता है वो भी आज मार्केट में कम से कम 10 रुपे से 20 रुपे दगा बेश सकते हैं और जो दूद का माल आप निकाले हैंगे वो आपको दुबारा कहना चाहूंगा तीन से चार रुपे को प्रोडक्शन कॉस पढ़ता है मार्केट में आप 10 रुपे से लेकि 30 रुपे तक बेश सकते हैं तो कुल्फिका आप खुद का बिजनेस शालू कीजिए हमारा पूरा सपोर्ट रहेगा आपको हमारा आ इसका वीडियो मेंने पेश किया हुआ है मराडी में आप मेरा ये वीडियो देख सकते हैं इसको पूरा कॉपर कोईलिंग के आ हुआ हमने सपोर्ट भी दिया हुआ है ताकि साचा न लगे इसको ड्रेन आउटलेट भी दिया हुआ है यानि आप यहां से नमक का पानी निका सकते हैं अभी यह सा यह पूरा दोलो मशीन लगबल बिस्पैच के लिए पूरा रेडी है हमने सारा फिटिंग किया हुआ इसको पूरा इसको इसको पूरा इसको पूरा इसको पूरा इसको पूरा इसका थिकने से पूरा कोईल किया हुआ हमने यह से उपर से हमने एजिटेटर का फैन बिटा हुआ है अंदर ब्लेड है कि मोटर घुंता रहेगा इसमें हम चार दो मोल से चोबीस मोल तक बनाते हैं चार मोल में लगबग यह मशिन में आपका दिन में तीन से साड़े तीन हजार कुलफी निकलता है आठ मोल में लगबग आठ हजार कुलफी निकलता है यह मशिन में बारा मोल में लगबग आप 14,000 मोल ऐस्क्रिम कैंटीज निकाल सकते हैं और जो सबसे बड़ा मोडल है हमारा 24 मोल मोड़ा उसमें 30,000 कैंटीज निकाल सकते हैं पूरा प्लेस्टिक बोड़ी है और सिमलेस है, जॉइंट कहीं भी नहीं है यानि लिकेज का कुछ संभावना ही नहीं है इसलिए इसको हमने 3 साल का गैरेंटी दिया है बोड़ी को अगर बोड़ी को कुछ भी हुआ तो बोड़ी टू बोड़ी रिप्लेस 3 साल का मशिन का हमने बोड़ी का गैरेंटी दिया हुआ आपको 40-50 साल आपको कुछ यह मचीन को इसलिए जो पुराने मशीन से आप जो रिपेर कर रहे हैं जो स्टील का बोड़ी ले रहे हम भी बनाते थे पहले स्टील का बोड़ी में लेकिन वो चांसिस है क्योंकि इसमें नमक का पानी रहता है नमक का पानी ये जंग पकड़ता है इन फ्यूचर और लिकेज इस होने का चांसिस हो रहता है लेकिन इसको पूरा जीरो लिकेज चांस है और इसलिए इसलिए हमने इसको ड्रेन आउटलेट होगरे सब बनाया हुआ है यह आज कल आगर आपको यह पानी निकालना है तो आप निकाल सकते अभी यह जो यूनिट है 12 मोल वाला इसको हमने फिटिंग अ लगब चार से पास जीन में हमारा पूरा काम हो जायेगा उसका पूरा काम हो गया यह तो पूरा काम हो गया इस पैच के लिए डिस पालरी कि गे लुट लेहें दिया लॉगंधिग टेम्परेचर तो क्या होता है जब आपका फैक्टरी बंद होता है तो इसको जब टेम्परेचर आएगा जो सादे मशीन रहते हैं समझ फैक्टरी बंद होने के बाद minus 10 degree temperature हो तो दुसरे दिन आप आने के बाद लगबग 10 से 15-20 degree temperature loss हो जाता है इसलिए क्या होता है दुसरे दिन आने के बाद आपको machine चालू करना पड़ता है और 2 गंटा 3 गंटा machine चलाना पड़ता है तो light का energy आपका ज्यादा खायेगा हो लेकिन ये long holding है इ यानि आगर इसको minus 10 degree है तो सुबह आने के बाद आप देखेंगे तो सर्फ 3-4 degree इसका drop हो जगा यानि machine आपको ज़्यादा देर चलानी की जोरूत नहीं सिर्फ आप candies production निकालने से पहले आदा गंटा सिर्फ आपको machine चालू करना पड़ेगा बहुत ही better output है regular candy machine से बहुत ही 30 का सबसे latest model में यह machine सब हमारे पास से purchase कीजे हम आपको पूरा support करेंगे हमारा technical उदर आदमी आके पूरा आपको जानकरी देगा इसको जो holding temperature जो आता है मैंने इसमें candies निकाल के भी वीडियो बनाया हुआ है वो आप मरा डिबाशा में बनाया हुआ है मैं अभी मैं इसमें candies नहीं बना रहा हूँ लेकिन यह machine में माइनस 25 के माइनस 30 डिगरी का temperature आता है बहुत ही better output है जो regular machine से भी बहुत ही better output है इसको यह पूरा single phase model है और 8 साचा वाला 12 साचा वाला बाद में 24 साचा वाला जो है वो सब 3 phase model में आता है यानि startup business के लिए यह 4 model वाला जो मेरा favorite है यह स offset बटा बिटाया हुआ है और पूरा noise ले से यानि machine को vibration नहीं आवाज नहीं कुछ नहीं आजूबाजी को किसी को तकलिप भी नहीं होगा इतना silent machine है है हमारा इसको machine को हमने एक साल का warranty दिया है compressor को हमने देड़ साल का guarantee दिया है और body को वापिस बताना चाहूंगा बे body को हमने तीन साल का guarantee दिया हुआ है तीन साल में अगर body को कुछ भी हुआ तो machine to machine आपको refresh मिलेगा है यह हमारा solan की company का guarantee है आपको bill पे लिखके देंगे हम ऐसे शांदार machine सामने बनाया हुआ है इसमें हर प्रकार के machine साम बना दे किसी भी company की franchise लेनी की जर्रत नहीं वो खुद का marketing बना रहा है आप उनके पुलपीज बेच रहे आपको ज़्यादा margin नहीं मिलता है सबी लोग यह machines लेके आप पूरा production चालू कीजिए पूरा इसका lead bid सब चेक कर सकते आप पूरा ही भी है इसको temperature loss भी नहीं होगा यह देखे आपका खुद का production चालू कीजिए और लगबख सतर से आसी टका margin मिला ही आप machine का तो warranty होगरे पता दिया मैंने अगर आपको कुछ भी जानकरी चाहिए तो आप मेरे direct company के mobile पे भी call कर सकते इवन आप हमारे company में आके visit करके machine पूरा check करके फिर आप ले सकते और एक सुविदा हमने चालू किया हुआ है all over India machine हम supply करते अगर आपको order देना है तो आपको सिर्फ 30% 30 तका advance बरना है और बाकी का payment machine उदर आने के बाद फिर आप बाकी का payment कर सकते अगर best quality का machine चाहिए तो शोलंग की refrigeration कोलापूर महरास्त्रा तो यही था हमारा आज का वीडियो अगर आपको कुछ ब्याव और के चाहिए जानकारी तो comments में भी आप comment कर सकते और हमारा company का mobile number है आप जानकारी के लिए 9890970306 और एक alternate number है 9890969611 यही था हमारा आज का वीडियो मेरा वीडियो पसंद आये तो मेरे वीडियो को like कीजे और मेरे चैनल को subscribe कीजे Thank you for watching my video Thank you very much झाहिए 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 झाहिए